तो हाय दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Daily Fatafat News में। आप देखने वाले हैं देश जगत की 20 बड़ी खबरें। जी हाँ, सिर्फ Daily Fatafat News पर। तो आइए चलिए देखते हैं दिन भर की और देश जगत की 20 बड़ी खबरें।
हाथरस के बूलगढ़ी कांड में खुद को खेत मालिक का बेटा बताने वाले ने एसआईटी से सनसनीखेज खुलासा किया है। उसने दावा किया है कि जब उसने युवती की चीख पुकार सुनी तो वह मौके पर आ गया। देखा तो युवती जमीन पर पड़ी हुई थी। उसकी मां और बड़ा भाई पास ही खड़े हुए थे। उसके बाद भाई अचानक वहां से चला गया। काफी देर बाद वह दोबारा घटनास्थल पर लौटकर आया। भारत क्यों आठ सौ वर्षों तक गुलाम रहा? इसका उत्तर जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री और नेशनल कॉन्फ्रेंस के अध्यक्ष फारूक अब्दुल्ला के हालिया वक्तव्य में मिल जाता है। एक टीवी चैनल द्वारा पूछे चीनी संबंधी सवालों पर अब्दुल्ला कहते हैं कि अल्लाह करे कि उनके जोर से हमारे लोगों को मदद मिले और अनुच्छेद तीन सौ सत्तर व पैंतीस बहाल हो। फारूक का यह वक्तव्य ऐसे समय पर आया है जब सीमा पर भारत चीन युद्ध के मुहाने पर खड़े हैं। कमलनाथ ने शिवराज सिंह चौहान मुख्यमंत्री से कहा कि जनता जब आपसे पंद्रह साल का हिसाब मांगती है तो आप कभी पाकिस्तान की बात करने लग जाते हैं, कभी चीन की, कभी राष्ट्रवाद की, कभी कश्मीर की बात कर जनता को गुमराह करने में लग जाते हैं। आप कभी उज्जैन में शराब माफिया द्वारा चौदह लोगों की जान लेने की बात नहीं करेंगे, अपहरण माफिया की बात नहीं करेंगे, बहन बेटियों के साथ प्रदेश में हो रही दरिंदगी की बात नहीं करेंगे, क्योंकि माफिया और मिलावटखोर आपके भगवान बन चुके हैं। मैंने तो आपको कई बार चुनौती दी कि आप अपने पंद्रह साल का हिसाब लेकर जनता के सामने आ जाएं। मैं भी मेरे पंद्रह महीने का काम हिसाब लेकर जनता के सामने आने को तैयार हूं, लेकिन आप उस पर कुछ नहीं बोलेंगे। आप पंद्रह साल का हिसाब दीजिए, आपके पंद्रह वर्ष के शासन को भी जनता ने देखा है। खबर इटावा से है। मुलायम के करीबी सैफई के प्रधान दर्शन सिंह का निधन, अखिलेश शिवपाल सैफई पहुंचे। डोरस्टेप बैंकिंग सर्विसेज सरकारी बैंकों ने ब्रांच जाने में असमर्थ लोगों के लिए डोरस्टेप बैंकिंग सर्विसेज शुरू किया है। इसमें ग्राहकों को घर बैठे बैंक से जुड़े फाइनेंशियल व नॉन फाइनेंशियल सर्विसेज मुहैया कराई जाएंगी। हालांकि सबसे पहले इसके लिए उन्हें बैंक में रजिस्टर कराना होगा। नीट के पहले ही प्रयास में परफेक्ट सात सौ बीस में से सात सौ बीस अंक हासिल करके रूरकेला, उड़ीसा के रहने वाले शोएब आफ्ताब ने इतिहास रच दिया है। वो अपने परिवार में पहले डॉक्टर बन रहे हैं। उनके पिता शेख मोहम्मद अब्बास व्यवसायी और मां सुल्तान रिजिया गृहिणी हैं। शोएब ने अपनी सफलता के पीछे अपनी मां की खास भूमिका बताई, जो उनके लिए अपना शहर छोड़कर दूसरे शहर आई।
साइबर हमले की चपेट में आई हल्दीराम, हैकरों ने सात लाख रुपए फिरौती मांगी। Food and packaging company Haldiram की वेबसाइट पर बड़ा साइबर हमला हुआ है। डेटा वापस करने के एवज में साइबर अपराधियों ने सात लाख रुपए की रंगदारी मांगी है। केंद्र सरकार द्वारा एक लाख करोड़ रुपए उधार लेने के प्लान के ऐलान के बाद केरल राज्य के वित्त मंत्री थॉमस इसाक ने पूरी क्षतिपूर्ति मांगकर मामले को और हवा दी। उन्होंने राज्य सरकारों को छोड़कर केंद्र द्वारा खुद उधार लेने के फैसले का स्वागत भी किया। विभिन्न मुद्दों को लेकर केंद्र सरकार पर हमलावर कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2020 में भारत की स्थिति को लेकर सरकार पर निशाना साधा है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भुखमरी के मामले में 107 मुल्कों में भारत को चौरानवें स्थान पर रखा गया है। राहुल गांधी ने इसी वैश्विक सूचकांक के सहारे सरकार पर अपने कुछ खास मित्रों की जेब भरने का आरोप लगाया है। राहुल गांधी ने शनिवार को अपने ट्वीट में लिखा, भारत का गरीब भूखा है क्योंकि सरकार सिर्फ अपने कुछ खास मित्रों की जेबें भरने में लगी है। लोजपा के संस्थापक स्वर्गीय रामविलास पासवान के श्राद्ध कर्म के दिन 20 अक्टूबर को पटना में देशभर से नेता और अन्य लोग आएंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत सभी मंत्रियों और सांसदों को न्योता भेजा जा रहा है। दलित सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष स्वर्गीय पासवान के छोटे भाई और सांसद पशुपति कुमार पारस ने यह जानकारी दी। मध्य प्रदेश में 28 विधानसभा सीटों पर तीन नवंबर को उपचुनाव होने हैं। प्रदेश की सत्तापक्ष भाजपा और विपक्षी दल कांग्रेस ने इन सीटों पर चुनाव जीतने के लिए पूरी ताकत लगा दी है। दोनों पार्टियां एक दूसरे के नेताओं के खिलाफ लगातार बयानबाजी कर रही हैं। इसी क्रम में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता दिग्विजय सिंह ने सीएम शिवराज सिंह चौहान की संपत्ति में बढ़ोतरी को लेकर उन पर निशाना साधा है। कांग्रेस नेता ने ट्वीट कर पूछा, मामा उर्फ मामू आपका ऐसा कौन सा कारोबार है जिससे आपने अपनी संपत्ति तेरह गुना बढ़ा ली।
मुंबई में बांद्रा कोर्ट ने बॉलीवुड अभिनेत्री कंगना रनौत के खिलाफ एक मामले में एफआईआर दर्ज करने के आदेश दिए हैं। इससे पहले कर्नाटक के एक कोर्ट ने कंगना रनौत के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने के आदेश दिए थे। आपको बतला दें कि कंगना पर बांद्रा थाने में एफआईआर दर्ज हुई है सांप्रदायिक नफरत फैलाने और उद्धव सरकार को बदनाम करने के आरोप में। उत्तर प्रदेश में महिला, बहन व बेटियों के साथ बढ़ते अपराध को लेकर बेहद गंभीर हो चुके मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शनिवार को बलरामपुर में बड़ी घोषणा की। देवीपाटन मंदिर में मत्था टेकने के बाद बलरामपुर में रिजर्व पुलिस लाइन में सीएम योगी आदित्यनाथ ने मिशन शक्ति का आगाज किया।
सीएम योगी आदित्यनाथ ने रिजर्व पुलिस लाइन में आयोजित समारोह में कहा कि मिशन शक्ति के तहत प्रदेश भर में शोधों व मनचलों की चिन्हित कर उनकी धरपकड़ की जाएगी। इसके साथ ही सभ्य समाज के दुश्मनों की तस्वीर चौराहों पर लगेगी। उन्होंने कहा कि बेटियों व महिलाओं की सुरक्षा एवं विघटनकारियों को कठोर सजा का संदेश देने के लिए यह अभियान शुरू किया गया है। आप फ्यूचर प्रेसिडेंट कहकर मेरा मजाक उड़ा रहे हैं, अर्नब गोस्वामी के शो में संबित पात्रा पर बिफर पड़े उदित राज। आपको बतला दें कि आज से भारत में नवरात्रि का पर्व चालू हो चुका है और आज पहला दिन है। पहला दिन मां शैलपुत्री का होता है। केंद्रीय मंत्री रविशंकर का हेलीकॉप्टर शनिवार की शाम पटना एयरपोर्ट पर तारों से टकरा गया। चॉपर के विंग्स के तारों से टकराने की जोरदार आवाज हुई। केंद्रीय मंत्री की ओर से बयान जारी कर बताया गया कि जिस वक्त यह हादसा हुआ वो चॉपर में मौजूद नहीं थे। Akshay Kumar और Ajay Devgan Sushant की मौत पर चुप और अर्नब गोस्वामी के खिलाफ कोर्ट जाने में सबसे आगे, तो भड़के एक्टर। एक्टर कमाल रशीद खान ने Ajay Devgan और Akshay Kumar के अर्नब गोस्वामी के खिलाफ कोर्ट जाने को लेकर आपत्ति दर्ज की है और उनका कहना है कि Sushant मामले में दोनों चुप क्यों हैं। तेजस्वी यादव ने कहा कि बिहार में डबल इंजन की सरकार है, तब भी नीतीश कुमार बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं दिलवा पाए। नीतीश पर तेजस्वी यादव इस कदर हमलावर थे कि उन्होंने अपने संबोधन में अमेरिका राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप का भी जिक्र कर डाला। उन्होंने तंज भरे लहजे में कहा कि डोनाल्ड ट्रंप तो अमेरिका से आकर बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं दे देंगे।
रिपब्लिक टीवी के जर्नलिस्ट प्रदीप को मुंबई पुलिस ने किया गिरफ्तार। 10 घंटों तक की पूछताछ और 10 घंटों की पूछताछ के बाद उसे छोड़ा गया।
आईपीएल का तैंतीसवां मैच राजस्थान रॉयल्स और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के बीच में खेला गया। वहीं आपको बतला दें कि पहले बैटिंग करने उतरी राजस्थान रॉयल्स ने 177 रन छह विकेट पर बनाए। वहीं दूसरी पारी में बैटिंग करने उतरी रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर ने एक सौ उनहत्तर रन तीन विकेट पर बना लिए। वहीं आरसीबी ने सात विकेट और दो बॉल शेष रहते ये मैच जीत लिया।
तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। अब मिलते हैं।